केंद्री ग्रिह मंत्री राजनाथ सिंग आज प्रधान मंत्री मोधी से मुलाकात करके उन्हें जमु कश्मीर के हालाद से अवगत कराएंगे राजनात सिंग अपने साथ जमू कश्मीर गए All Parts Delegation के अनुभव के बारे में भी प्रधान मंत्री को बताएंगे प्रधान मंत्री वोधी देर रात ही चीन से वापस दिल्ली लोटे है पाकिस्तान ने एक बार फिर सिज फायर का उलहंगन किया है जमू के पुन्च सेक्टर में सोमवा राज से पाकिस्तान की तरफ से फायरिंग की जा रही है भार्धिय सेना की छे पोस्ट को निशाना बनाया गया है रुक रुक कर मोटा भीद आगे जा रहे हैं रक्षाह सूत्रों ने बताया कि भार्धिय सेना ने भी इस गोली बारी का मुख्तोर जवाब दिया है कॉंग्रिस अपध्यक्ष राहुल गांधी ने आज से अपने मिशन यूपी की शुरुआत कर दी है राहुल देवरिया से दिली तक की पच्चिस सो किलोमीटर लंबी किसान यात्रा करेंगे मिशन की शुरुआत आज देवरिया के रूद्रपूर गाउं से हुई है यात्रा की शुरुआत में राहुल ने किसानों के साथ खाथ पर बैठ कर पंचायत थी इसे खाथ पर चर्चा का नाम दिया गया है दिली हाइकोट ने जेन्यू प्रशासन को अनुशासन हिंता में दोशी करार दिये गए शात्र उमर खालित और अनिर्बान भतच्वारे पर एक हफते तक कारवाई ना करने का निर्देश दिया है हाइकोट ने एक हफते के लिए जेन्यू अपीलिय अप्राधी करन के उस आदेश पर रोक लगा दी है जिसमें दोनों छात्रों को अनुशासन हिंता का दोशी पाया गया है बिहार के इंटर टॉपर स्कैम की जाच कर रही एसाइटी ने कोट में कल आरोप पत्र दाखिल किया घोटाले को लेकर दर्ज हुए मुकदमे के ठीक 90 दिन पूरे होने पार एसाइटी ने ये चाजशी दायर की है 4124 पन्नों में इंटर टॉपर घोटाला मिश्वामिल आरोपियों के खिलाफ उनकी सारी कर्टूतों को एसाइटी ने दर्ज दिया है कोट में आरोप पत्र दाखिल कर दिये जाने के बाद अब इंटर टॉपर घोटाले मिश्वामिल आरोपियों के खिलाफ गवाई की प्रक्रिया शुरू होगी एसाइटी ने बिहार बोट के पूर्व अध्यक्ष लालकेश्वर प्रसाद उनकी पत्री उश्वासना मास्टर माइंड बच्चा राय समेथ उन तमाम आरोपियों का काला चिप्था दर्ज किया है जो इस कैम में सामिल है राश्ट्र महिला आयोग ने आप नेता अशुतोष को 8 सतंबर को आयोग मुख्याले में हाजर होने के लिए समन भेज़ा है आयोग को उमीद है कि आशुतोष कायरता दिखा कर वकील से जवाब भेजने की बजाए खुद हाजिर होकर आयोग के सवालों का सामना करेंगे राश्ट्र महिला आयोग की अध्यक्ष ललिता कुमार मंगलम ने आशुतोष की हरकतों को आड़े हातों लेते हुए कहा कि जिस तरह आशुतोष पहले ब्लॉग और अप्ट्रिट कर रहे हैं ऐसे में हम उन से सवाल तो करेंगे ही आशुतोष ने सेक्स सीडी मामले में दिल्ली सरकार की फूर्व मंतरी संदीप कुमार का बचाफ करते हुए कई आपत्ती जनक बाते कहीं जीए दिल्ली के मुखे मंतरी और आम आधिपाती के सयोजक अर्विन केज्रिवाल पर समाथ सेवी अन्ना हजारे ने फिर नाराज गिजताई है दिल्ली सरकार के मंतरी संदीप कुमार की सेक्सीधी सामने आने के बाद हुए हंगामे पर अन्ना ने कहा कि उन्होंने पहले ही केजरिवाल को आघग किया था लेकिन केजरिवाल ने उनकी कोई बात नहीं मानी आम आधिपाटी विधायक के संगीन आरोपों का जवाब देने के लिए 24 गंते बाद खुद संजे सिंग सामने आए संजे सिंग में एक बेहद आकरुमक प्रेस कॉन्फिंस करते हुए आप रिधायक देविंद्र सहरावत को चिनौती दी और कहा कि अगर सहरावत सुबूत पेश कर दे तो मैं राजनीती छोड़ दूँगा शहरावत ने आपके संजे सिंग समेथ कई वरिष नेताओं पर पंजाब में टिकेट के बदले योन शोशन करने का आरोप लगाया था संजे सिंग के मुताबिक दरसल ये एक सडियंत्र है डीजेपी और अकाली दल का क्योंकि हम पंजाब में सौ से ज्यादा सीचे जीत रहे हैं अमेरी की राष्टरपती बराक ओबामा ने फिलिपिन्स की राष्टरपती रोटरिगो जूटते के साथ आज प्रसावित बैठक रद कर दी है वशिंग्टन में वाइट हाउस ने इसकी जानकारी दी सूत्रों के मताबिक पिलिपेंस की राष्टपती रोटरिको जूटटे ने ओबामा को माग की गाली दी थी अफगानिस्तान की राज़ानी काबुल कल रात सीसरा शक्रिशाली विस्पोर्ट से दहल गया कुछ घंटे पहले ही तालिबान की ओर से किये गए दो बं विस्पोर्टों में कम से कम 24 वेक्तियों की मौत हो गई थी और 91 अन्य घायल हो गए थे इस विस्पोर्ट की अभी किसी भी आतंगवादी समुहने जम्यदारी में ही ली है पूर्व अस्ट्रेलिया क्रिकेट कप्तान रिकी वोटिंग ने एक समय क्रिकेट के मैदान पर उनके सबसे बड़े दुश्मन रहे भाट की स्पिनर हरबजन सिंख की जम्कता रिखी है उन्होंने बताया कि हर बजन उनके दुश्मन नंबर उन थे और उन्हें आज भी भज़ी के बारे में बुरे सपने आते हैं पाकिस्तान की विश्व कप के लिए स्वत्त क्वालिफाई करने की उमीदों को करारा जटका लगा है पाकिस्तानी क्रिकेट टीम इंग्लैंड के खिलाब 5 मैचों की वन्डर सीरीज में एक चार से हानने के कारण अपनी सबसे कम रेटिंग 86 बार पहुँच गया है जो से विश्व कप 2019 के लिए स्वत्त क्वालिफाई करना मुश्किल होगा